It's all about humanity.
Hello everyone, कैसे हैं सब आप? I hope आप सब अच्छे हो गए, मस्त हो गए और खुश हो गए। मैं आपका होस्ट डॉक्टर मनीष सोनवणे स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल में जिसका नाम है ऑल अबाउट लॉ। दोस्तों, आज हम आ, देखेंगे कि Legal and Constitutional History में अंग्रेज़ भारत में आए और वो व्यापारी बन के आए और यहाँ पे उन्होंने कैसे राज किया। तो शुरुआत से हम देखेंगे कि आ, क्या Legal और Constitutional History रही है, क्या डेवलपमेंट्स रहे हैं। जब चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को द गामा इंडिया में आया, तब से लेके सोलह सौ में जब अंग्रेज़ भारत में आए, तब से हम इसको शुरुआत करेंगे। तो शुरुआत करते हैं इसको चार तीन सब पॉइंट्स में। The European Settlement in India, the East India Company, development of authority, organisational setup of the English companies, factories और सेटलमेंट्स इन इंडिया। तो सिर्फ अंग्रेज़ ही भारत में नहीं आए, अंग्रेज़ों के साथ डच, फ्रेंच, पोर्तुगीज़ ये भी व्यापारी बन के आए, लेकिन अंग्रेज़ों ने यहाँ जो है वो अपना सेटलमेंट बनाया। जो European Settlement है उसमें हम बात करेंगे कि अंग्रेज़ों के साथ डच, फ्रेंच और पोर्तुगीज़ भी आए, तो आ, कैसे फिर वो शुरुआत हुई। The Mughal emperor granted the right of self government to the English. It proved to be a turning point in the legal history of India. जब सोलह सौ की शताब्दी में अंग्रेज़ सूरत में आए तब मुग़ल एम्परर जहांगीर का राज था। तो इसे टर्निंग पॉइंट क्यों कहा जाता है कि जब अंग्रेज़ों ने जहांगीर से बहुत सारे सेल्फ गवर्नमेंट के राइट्स मांगे तो ये इंडिया का सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट था। तीन टर्निंग पॉइंट्स थे। मुग़ल एम्परर जहांगीर ने जब वो राइट दिए सेल्फ गवर्नमेंट के, and this was the little mistake in the form of commercial concession by Jahangir in sixteen twelve. तो सोलह सौ बारह में जहांगीर ने जो एक कमर्शियल बॉडी थी अंग्रेज़ों की, उनको ये सब राइट्स दिए और ये एक बहुत बड़ी मिस्टेक थी। वो पहली मिस्टेक थी। The same mistake was committed in sixteen thirty nine by Raja of Chandragiri in south. सोलह सौ उनतालीस में राजा ऑफ चंद्रगिरी जो था साउथ में, वो एक राजा था और उसने भी बहुत सारे राइट्स जो हैं इस कमर्शियल बॉडी को दिए। तीसरी सबसे बड़ी मिस्टेक थी, it was in sixteen ninety eight by Prince Azim Ushan in the east.
जो औरंगज़ेब का नाती था, उसने भी जो दीवानी राइट्स थे बंगाल के, वो बंगाल का सूबेदार भी था, तो उसने भी बहुत सारे राइट्स इन अंग्रेज़ों को दिए। तो Legal History में ये तीन बहुत बड़ी गलतियाँ जिसे हम कहते हैं, शायद हिस्टोरियंस लिखते हैं, कहते हैं कि अगर ये तीन गलतियाँ नहीं हुई होती तो शायद आज भारत का इतिहास कुछ अलग होता। तो देखते हैं वन बाय वन वो कैसे गलतियाँ हो गई। ये जहांगीर था, एम्परर जहांगीर, जिसके रिजिम में ब्रिटिशर्स जो है सूरत में आए। European Settlement in India. About the end of fifteen century some European nations came to India as a trading merchants. जैसे मैंने कहा कि यूरोपियन नेशंस जो है वो एक ट्रेडिंग मर्चेंट्स करके आए। इन 1498 वास्को दी गामा, जैसे हमने हिस्ट्री में पढ़ा है, सुना है, देखा है कि चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को द गामा जो था वो एक सेलर था। A Portuguese sailor discovered the passage to India round the Cape of Good Hope and he landed at Calicut on Malabar coast. तो उसने अपना पहला कदम कालिकत में रखा जो मलबार में था। And during the second half of the sixteen century the Protestant nations of Western Europe got inspiration from the Reformation movement. तो धीरे धीरे फिर सब यूरोपियन नेशंस जो थे उनको पता चला कि यहाँ पे एक भारत नाम का देश है और बहुत सारा स्कोप जो है व्यापार के लिए या ट्रेड और कॉमर्स के लिए वहाँ पे है। तो सब जो यूरोपियन नेशंस के जो व्यापारी हैं यहाँ पे आने शुरू हो गए। Dutch were the first in the field and English merchants followed them. तो डच जो है वो पहले आए, यहाँ आए थे, फिर उनके बाद जो थे वो इंग्लिश व्यापारी जो थे आए थे। The Danes came next but they were few in number. Though French made earlier voyages to India, the foundations of French trade were laid by Colbert only in the middle of seventeen century. तो प्री इंडिपेंडेंस हिस्ट्री की हम जब बात करते हैं तो सिर्फ अंग्रेज़ों का ही जिक्र होता है, लेकिन डच जो थे, डच व्यापारी थे, वो पहले यहाँ आए थे, फिर बाद में इंग्लिश पीपल आ गए, फिर बाद में डेन्स आ गए, फिर फ्रेंच आ गए, फिर पोर्तुगीज़ आ गए। सो वन बाय वन सभी जो व्यापारी हैं वो यहाँ पे आ गए। The power of Mughal emperors was at its zenith when the trade centers were first established by the Europeans in India. तो जब ये सब यूरोपियंस व्यापारी यहाँ पे आ गए तो मुग़ल एम्परर का जो राज था, वो किंगडम था, वो बहुत पावरफुल था, जेनिथ में था। And this seventeen century the purely commercial attitude of foreign traders was suited to the conditions then prevailing in India. तो उन्होंने देखा कि यहाँ की जो कंडीशंस है वो व्यापार के लिए बहुत ही अच्छी है, तो उन्होंने फिर धीरे धीरे यहाँ पे अपना सेटलमेंट करना शुरुआत की। But with the weakening of the Mughal power in eighteen century in India, nobles and chiefs were establishing separate kingdoms. तो जैसे ही 1707 में हम सब जानते हैं कि औरंगज़ेब का इंतकाल होने के बाद मुग़ल साम्राज्य जो है वो थोड़ा सा कमज़ोर होता चला गया और यही एक अपॉर्चुनिटी जो थी वो जो व्यापारी बन के आए थे उनको दिखी। फिर उन्होंने अपना खुद का एक सेल्फ गवर्नमेंट सिस्टम बनाना स्टार्ट किया। English and French companies on the basis of their increased strength began to take sides in the wars amongst the local kingdoms. तो हम सब जानते हैं दोस्तों कि जो भारत था वो प्रिंसले स्टेट्स में डिवाइड हुआ करता था, अखंड भारत नहीं था। एक राजा हुआ करता था, उसकी प्रजा थी, मंत्रिमंडल, तो सब प्रिंसले स्टेट्स में डिवाइड थे। और ये जब अंग्रेज़ आए तो उन्होंने यहाँ के जो लोकल राजाज थे उनको सपोर्ट करना स्टार्ट किया। The English East India Company finally emerged victorious and developed its area of influence and finally established its empire in India. तो ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी, जो क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट थी, उसने जो एक चार्टर दिया था, उस चार्टर के तहत जो लंदन ईस्ट इंडिया कंपनी पहले फॉर्म हुई थी, बाद में उसका नाम ईस्ट इंडिया कंपनी हुआ। इस ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो लोकल राजास थे उनको सपोर्ट करना स्टार्ट किया। English people came to India in 1601 as a body of trading merchants. Trading merchants करके आए 1601 में। On 31st December 1600, Queen Elizabeth first granted a charter to the company which incorporated the London East India Company. जो क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट थी तो उसने 31 दिसंबर 1600 में एक चार्टर दिया कंपनी को और उस चार्टर के तहत लंदन ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव जो था वो to trade into and from the East Indies in the countries and parts of Asia and Africa. तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव था कि ईस्ट इंडीज़ का जो पार्ट है एशिया अफ्रीका, वहाँ पे व्यापार करना। Thus company become a juristic person with the exclusive privilege of trade with the East Indies. तो कंपनी को एक लीगल स्टेटस मिल गया, एक जुरिस्टिक पर्सन करके एक स्टेटस मिल गया। And to make bylaws ordinances for the good governance of the company. Company को बायलॉज और रूल्स और रेगुलेशंस बनाने के पावर्स uh, भी मिल गए। Provisions of this charter were only in connection with the trade and were not intended for acquisition of dominion in India. शुरुआत में तो uh, इस चार्टर का जो ऑब्जेक्टिव था वो ट्रेड एंड कॉमर्स ही था, uh, ना कि टेरिटोरियल एक्विजिशन या to gain the political power, ऐसा कुछ भी उसमें मेंशन नहीं था।
The legislative authority was given to the company in order to enable it to regulate its own business and maintain discipline amongst its servants. तो जो भी सर्वेंट्स थे, ब्रिटिश ऑफिसर्स थे, उनके बीच में कुछ डिसिप्लिन या लेजिस्लेटिव रिलेशंस बनाना, ये भी इसका बहुत बड़ा ऑब्जेक्टिव था। ये क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट है जिसने पहला चार्टर इशू किया और उस चार्टर के तहत लंदन ईस्ट इंडिया कंपनी, बाद में जिसका नाम ईस्ट इंडिया कंपनी हो गया। अब दोस्तों आता है दूसरा चार्टर, चार्टर ऑफ 1609। On 31st May 1609, James First granted a fresh charter to it the company, which continued its privileges in perpetuity, subject to the proviso that they could be withdrawn after 3 years, and authorized to continue the enjoyment of all its privileges, powers and rights earlier granted by Queen Elizabeth. Queen Elizabeth first के बाद जेम्स फर्स्ट जो इंग्लैंड का राजा था, उसने 1609 में दूसरा चार्टर दिया, फ्रेश चार्टर दिया। उसमें कुछ सुधार किए गए पहले वाले चार्टर में और 3 साल के बाद उसको रिवाइज करने के राइट्स उसमें मिल गए। Company secured first royal commission in 1601 to punish its servants for grosser offences on long voyages. Company को एक रॉयल कमीशन भी मिला। हम सब जानते हैं पहले जो व्यापार हुआ करता था वो समंदर के रास्ते हुआ करता था और इस समंदर के रास्ते बहुत सारी पायरेसी, बहुत सारी लूटमार, बहुत सारे ऑफेंसेस होते थे। तो इसको डिसिप्लिन लगाने के लिए उनको एक रॉयल कमीशन मिला। On 14 December 1615 the king authorized company to authorize captains to punish the servants subject to condition that for capital offences. वो जो कैप्टन्स थे शिप के, तो किंग ने उनको अथॉरिटी दी कि वो उस सर्वेंट्स को पनिश कर सकते हैं, except in case of death punishment, death, capital offences. A jury of 12 servants of the company will give verdict. दोस्तों जूरी सिस्टम हमने सुना है, फिल्मों में देखा है, रिसेंटली जो रुस्तम मूवी आई थी उसमें भी हमने देखा है कि कैसे जूरी सिस्टम प्रिवेल हुआ करती थी। And, uh, K M Nanavati versus state of Maharashtra, ये एक लास्ट केस था जिसमें एक जूरी सिस्टम, uh, था। तो एक जूरी सिस्टम जो था वो भी एक फॉर्म किया गया और वो वर्डिक्ट देता था कि गिल्टी है या नॉन गिल्टी है। Interested with these powers, English people came to India in region of Emperor Jahangir and settled in Surat in 1612. Surat was important center of trade and commerce on the western coast of India. तो ऐसे दोस्तों 1612 में जहांगीर के कार्यकाल में ये सब ब्रिटिशर्स, यूरोपियंस यहाँ पे आए और उन्होंने जहांगीर से ये सब राइट्स एक्वायर किए। ये जेम्स फर्स्ट था जिसने दूसरा चार्टर दिया था।
With a view to strengthening their power, directors of the company sent in 1618 Sir Thomas Roe as ambassador of James First, and he gained the Jahangir's favor and company entered into a treaty with Jahangir. तो जब वो 1612 में आए तो जहांगीर को मनाने के लिए सर थॉमस रो, ये जो एक एम्बेसडर था जेम्स फर्स्ट का, उसको जहांगीर के पास भेजा गया ताकि वो जहांगीर से सेल्फ गवर्नमेंट और कुछ बहुत सारे राइट्स एक्वायर कर सके। तो जहांगीर ने एक फरमान इशू किया and this prove to be a turning point in the legal history of India as the company secured following privileges. तो एक बहुत बड़ी गलती जहांगीर ने उस वक्त की, और वो जो थॉमस रो था उस थॉमस रो को बहुत सारे राइट उसने दिए। ये राइट्स कौन से कौन से थे? Disputes amongst the company servants will be regulated by their own tribunals. Company के सर्वेंट्स में अगर कोई डिस्प्यूट होता है तो उसमें राजा इंटरफेयर नहीं करेगा, जहांगीर इंटरफेयर नहीं करेगा, वो सर्वेंट्स आप खुद में उसको निपटा देंगे। English people will enjoy their own religion and laws. English people अपने खुद के रिलीजन एंजॉय कर सकेंगे, उसमें किसी का भी इंटरफेरेंस नहीं होगा। Local native authorities will settle such disputed cases amongst Englishmen versus Hindus and Muslims. हाँ, अगर दोनों पार्टियां अलग-अलग है, मतलब यूरोपियंस है और हिंदूज मुस्लिम्स है, तभी लोकल नेटिव ऑफिसर्स जो थे उस वक्त के काजी, मुफ्ती, मौलवीज, तभी वो पार्टीज़ को वो, अ, देख सकेंगे, इंटरफेयर कर सकेंगे या एंटरटेन कर सकेंगे। अगर दोनों पार्टीज़ यूरोपियंस है, अगर एक पार्टी पोर्तुगीज़ है और अगर एक पार्टी फ्रेंच है, तो लोकल नेटिव अथॉरिटीज़ को वो पावर्स नहीं होंगे। मुगल गवर्नर और Qazi of the relevant place will protect English people from oppression and injury. जो लोकल, अ, अ, काजी, मुफ्ती, मौलवीज थे वो इंग्लिश पीपल को, अ, प्रोटेक्ट करेंगे। अ, ये थॉमस रो है जो जेम्स फर्स्ट का एम्बेसडर था। At this time, the Englishmen at the Surat factory were living under two different systems of law. The president and members of this council at the Surat factory were working as executive officers of the company and also judicial officers. तो इस टाइम इंग्लिश ऑफिसर्स जो थे वो दो रोल में काम कर रहे थे, एज ए जज, जुडिशरी बन के भी वो काम कर रहे थे फॉर दी, इंग्लिश सर्वेंट्स, और मर्चेंट करके भी वो काम कर रहे थे। As the presiding judicial authorities were laymen, they mostly applied their ideas of justice instead of the settled rules of English law. English people exploited the native judiciary to their own advantage, which results in corrupt practices. तो इंग्लिश पीपल, uh, जुडिशरी को एक्सप्लॉइट करती थी और इसलिए वो करप्ट प्रैक्टिसेस से भी वो शुरुआत हो गई।
फिर आता है charter of 1635। Charles first permitted Sir William Cowton to establish a new trading body for the purpose of trading with East Indies under the name of Cowton's Association. The old company faced competition at the hands of the new company and many other difficulties were created in England which continued up to 1657. तो ये चार्ल्स फर्स्ट ने एक, अ, विलियम काउटन करके जो था उसको एक और कंपनी बनाने की इजाज़त दी और उस कंपनी का और पहले कंपनी का भी कंपटीशन होना शुरू हो गया। चार्टर ऑफ 1661, तो slowly slowly step by step कैसे इंग्लैंड के राजा और रानी थी उन्होंने कंपनी को चार्टर्स दिए। In the reign of Charles second the company entered into a period of prosperity and after 1660 company regained its prosperity and changed its character from purely trading concern into a traditional power. तो ये एक बहुत बड़ा चार्टर था, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट थी जहाँ पे कंपनी ने अपना जो एक स्टेटस था प्योरली ट्रेडिंग कॉरपोरेशन करके अब वो एक पॉलिटिकल ट्रेडिशनल पावर करके इमर्ज हो गया। On 3rd April 1661, Charles II granted a new charter to the company which reorganized the company on a joint stock principle, and each member who had a share capital of 500 pounds was given right to one vote in the general court of company. तो जो एक फ्रेश चार्टर दिया, अ, थर्ड अप्रैल 1661 को चार्ल्स सेकंड ने, तो उसके तहत जिस मेंबर के पास 500 पाउंड्स के शेयर हैं उसको, अ, वोट करने का राइट मिल गया। Charter further authorized the company to empower the governor and council of each one of its factories or trading center at Madras, Bombay and Calcutta. तो इस चार्टर के तहत जो तीन प्रेसिडेंसी टाउन्स, अ, हिस्ट्री में हम सुनते हैं, बॉम्बे, मद्रास एंड कलकत्ता, वहाँ पे उनको सेंटर ओपन करने के राइट्स मिल गए। ये चार्ल्स सेकंड था जिसने वो 1661 वाला चार्टर दिया था। Legislative power of the company, अब ट्रेड और कॉमर्स के साथ उनको कुछ लेजिस्लेटिव पावर्स भी मिले। By the charter of 1600 the company's power to legislate was subjected to two conditions, that the provisions of legislation should not contravene the English law whether statutory or customary. अब जब लेजिस्लेटिव पावर उनको मिले तो एक कंडीशन थी कि कंपनी जो भी कुछ लॉज बनाएगी वो इंग्लैंड के लॉज के अगेंस्ट नहीं होने चाहिए। Charter of 1661 was issued to the company and for the first time the laws of England were made applicable in the territory of India. तो ये वही चार्टर था दोस्तों जिस चार्टर के तहत जो इंग्लिश प्रिंसिपल्स थे वो इंडिया में एप्लीकेबल होना शुरू हो गए।
If we compare scope of these two charters, Charter of 1661 handed over much extensive power to the governor and council of a factory, whereas the power under the Charter of 1600 was with respect to persons, that is applicable only to the company's settlement. तो अगर इन दोनों चार्टर को हम कंपेयर करते हैं, पहले वाला चार्टर जो रानी ने दिया था और 1661 वाला चार्टर, तो 1661 वाला चार्टर वो बहुत बड़ा चार्टर था, कॉम्प्रहेंसिव था, एक्सटेंसिव पावर्स उसमें दिए गए। बाद में सब्सिक्वेंट चार्टर्स आते हैं, transition from trading to territorial power. कैसे कंपनी ने अपना जो एक स्टेटस था वो टेरिटोरियल एक्विजिशन में उन्होंने बदला, टेरिटोरियल पावर में उन्होंने बदला, from the trading body to territorial power. Charter of 1668, it is a step ahead to assist the transition of the trading body into territorial power. Charles II transferred in 1669 the island of Bombay, which he got as a dowry from Portugal, to the East India Company for an annual rent of 10 pounds. ये जो चार्ल्स सेकंड था उसकी शादी जो पोर्तुगाल का किंग था अल्फांसो सिक्स, उसकी बहन प्रिंसेस कैथरीन से हुई थी और एज ए डाउरी करके ये बॉम्बे आइलैंड जो था इस चार्ल्स सेकंड को मिला था। इस चार्ल्स सेकंड ने ये जो बॉम्बे आइलैंड है वो कंपनी को एनुअल 10 पाउंड के रेंट पे दिया for the good government of island of Bombay. तो बाद में आता है चा-, charter of 1683 granted by Charles second was a next step authorise the company to raise military forces. Charter provided that a court of judicature should be established at such places as the company might consider suitable. तो धीरे-धीरे फिर, अ, जैसे ही ब्रिटिशर्स आ गए तो मिलिट्री फोर्स भी आ गई, तो ये सब उन्होंने शुरुआत करना स्टार्ट किया। Charter of 1686 granted by James second renewed and added the various powers and privileges earlier granted to the East India Company, authorized the company to appoint admirals and other sea officers. तो उस मायने में ये चार्टर भी बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट था, जो चार्टर ऑफ 1683 जिसे हम कहते हैं वो जेम्स सेकंड ने दिया था, that authorise to appoint the admirals. अब ये एडमिरल्स का जो फंक्शन था वो जो शिप पे जो झगड़े होते थे उसको सेटल करना था। फिर बाद में 1687 में company was authorise to establish a municipality and mayor's court at Madras. तो मेयर्स कोर्ट की भी स्थापना मद्रास में हुई और कॉरपोरेशन की भी स्थापना मद्रास में हो गई। Charter of 1698, William third granted a charter on 13th April 1698 to company with certain changes in existing rules to improve the administration of the company. तो विलियम थर्ड जो था उसने ये 1698 वाला चार्टर दिया जो कंपनी के रूल्स थे उसको इम्प्रूव करने के लिए।
ये जेम्स सेकंड था जिसने वो पहले वाला चार्टर दिया था। दोस्तों, ये European Settlement था, कैसे यूरोपियंस, अंग्रेज, डच, फ्रेंच भारत में आए, कैसे व्यापारी बन के आए और उन्होंने यहाँ पे अपना सेटलमेंट किया। दोस्तों, अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए और दोस्तों इसको subscribe करना ना भूलिए। तो तब तक अपना ख्याल रखिए। Take care, good bye.